हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता कि SSC CPO एग्ज़ाम जो 2020-21 का जो तारीख था 23 नवंबर से लेकर, ठीक है, 23 नवंबर से 26 नवंबर तक ये हो चुका है पेपर, पेपर वन जिसको कहते हैं, ठीक। तो इसके बाद आप लोग ज़रूर जानना चाहेंगे कि इसका एक्सपेक्टेड, ठीक है, एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ होगा वो क्या होगा, ये ज़रूर जानना चाहेंगे, ठीक है। आपके मन में सवाल ज़रूर है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। अच्छा, लास्ट ईयर की ज़रूर आप लोग कट ऑफ जानना चाहेंगे कि लास्ट ईयर की कट ऑफ क्या थी, और इसके जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आप सभी को पता है कि इस बार की अगर वैकेंसीज की बात करते हैं तो एक हज़ार पाँच सौ चौंसठ वैकेंसी लगभग यहाँ पे कह सकते हैं कि पंद्रह सौ के आसपास की वैकेंसी है। लेकिन अगर यही अगर लास्ट ईयर की हम बात करते हैं तो लास्ट ईयर वैकेंसी लगभग आपको सत्ताईस सौ के आसपास में था। तो जाहिर सी बात है कि वैकेंसीज कम हो गए हैं। कट ऑफ की अगर बात करते हैं तो कट ऑफ पिछले बार के अकॉर्डिंग होगा या उससे अलग होगा, इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक। और यहाँ पे चीज़ें और भी जानेंगे कि पेपर टू में क्या होगा, और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ की जो सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या क्या प्रोसेस होते हैं उनको देखते हुए आप पेपर टू में कितना अच्छा कर पाएंगे, पेपर टू में का सिलेबस क्या होता है, ठीक है, इन सारे चीज़ के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले इंपॉर्टेंट दो तीन चीज़ जो फैक्टर होता है जो कि आप सभी को पहले से पता होगा कि पेपर वन पेपर टू होता है, ठीक है, पेपर वन पेपर टू होता है, उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनता है। हालांकि इसके बीच में आपके क्या होते हैं, फिजिकल भी होते हैं, ठीक है, पीटी पीएसटी वाले भी चीज़ें होते हैं, जैसे कि फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट हो गया, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हो गया, उसके बाद पेपर टू होता है, मेडिकल होता है, फिर डीवी होता है, मीन्स की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। एज की बात करते हैं तो सभी को पता है कि बीस से पच्चीस का जो होता है एज होता है बीस से पच्चीस ईयर का। लेकिन यहाँ पे अगर मिनिमम मैक्सिमम की अगर बात करते हैं अगर एज रिलैक्सेशन को लेकर, तो यहाँ पे ओबीसी को तीन साल की छूट मिल जाता है, एससी एसटी को पाँच साल की छूट मिल जाता है। वही क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ग्रेजुएशन इसकी क्वालिफिकेशन है। फीमेल के लिए ड्राइविंग लाइसेंस के कोई यहाँ पे ज़रूरत नहीं मांगा गया, लेकिन अगर बात करते हो कि मेल का लिए तो मेल के लिए यहाँ पे जो है कि ड्राइविंग लाइसेंस अनिवार्य कर दिया गया है, ठीक है, जिसमें कि आपको मोटर व्हीकल हो गया, फिर आपका बाइक हो गया, इस तरह की चीज़ें आपको आने चाहिए, चलाने आने चाहिए, साथ ही साथ उसका लाइसेंस होना अनिवार्य है, ठीक है। तो सबसे पहले हम कट ऑफ पे एक नज़र ज़रूर डालेंगे, ठीक है। तो आइए कुछ बातें यहाँ पे पहले कट ऑफ पे कर लेते हैं, फिर सिलेबस पे भी कर लेंगे। तो देखिए, <clears throat> हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करते हैं सबसे पहले, इस बार का क्या रह सकता है एक्सपेक्टेड कट ऑफ। अगर हम बात करते हैं जनरल की बात करते हैं, जनरल का अगर कट ऑफ की बात करें तो जनरल के क्या कट ऑफ रह सकता है। तो देखिए, जनरल के यहाँ पे अगर मेल की बात करते हैं तो 115 से लेकर 118 के बीच में आसपास में कट ऑफ देखने को बन सकता है, ठीक है। वहीं फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल का 100 से लेकर 105 के आसपास में बन सकता है। ओबीसी वाले पूछेंगे तो भाई ओबीसी वाले 105 से 100 जो 12 के आसपास में देखने को बन सकता है। वहीं ओबीसी का जो फीमेल कैटेगरी वाले हैं उनका नब्बे से सौ के आसपास में देखने को बन सकता है।
एससी वाले अगर मेल की बात करें तो पचासी से नब्बे और फीमेल वाले अस्सी से तिरासी हो सकते हैं, कट ऑफ रह सकते हैं इसके बीच में। एसटी वाले की अगर बात करें तो मेल वाले, मेल के लिए अगर बात करें तो सत्तर से पचहत्तर हो सकता है, वहीं एसटी की बात करें तो साठ से पैंसठ हो सकता है, ठीक है। तो ये तो रहा एक्सपेक्टेड कट ऑफ। यहाँ पे कोई जो है कि एग्ज़ाम का जो है रियल कट ऑफ नहीं है, बस एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि according to examination, according to जो आपका क्वेश्चन आया था। अगर बात करें क्वेश्चन का लेवल तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, मॉडरेट था, ईजी टू मॉडरेट कह सकते हैं, जहाँ पे जीके में कुछ सवाल जो परेशान करने वाले थे। बाकी मैथमेटिक्स की बात करें, चाहे रीजनिंग की बात करें या इंग्लिश की बात करें, मॉडरेट लेवल के थे, आराम से बन रहे थे, ठीक है। तो फिर भी कट ऑफ की बात हम करते हैं तो कट ऑफ ये तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हाँ इतना कट ऑफ आ सकता है। अब इसमें फ्लक्चुएशन हो सकते हैं, पाँच नंबर आगे पाँच नंबर पीछे दस नंबर आगे पीछे हो सकते हैं, फ्लक्चुएशन हो सकते हैं, बट लगभग आपके 110 के आसपास 120 के आसपास में ही रहेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए, ये तो कट ऑफ की बात हो गई, एक्सपेक्टेड कट ऑफ हमने बात कर लिया, ठीक। और इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि इसके बाद पेपर, ये तो पेपर वन की बात हो रही थी, है ना, ये पेपर वन की बात हो रहा था, ठीक है। पेपर टू क्या कब होगा, तो पेपर टू आपका जो है कि आपका जो फिजिकल हो जाएगा, उसके बाद पेपर टू का पेपर आएगा जो कि फाइनल बन के आता है रिजल्ट, ठीक है। फाइनल वो आपका कट ऑफ होगा, पेपर वन और टू मिलाकर आते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे बात हो रहा था कि S S C C P O cut off 2019 का पेपर वन का, ठीक है। पेपर वन में किसका, फीमेल कैटेगरी का। तो फीमेल कैटेगरी के यहाँ पे आके बात करते हैं कि फटाफट की जो उनका कट ऑफ क्या रहा था लास्ट ईयर का, और उसके अकॉर्डिंग आप भी आप समझ पाएंगे कि इस बार के कट ऑफ लगभग क्या रह सकते हैं। तो फीमेल कैटेगरी से अगर बात करते हैं, जनरल कैटेगरी से, तो 104.12 रहा था, ई डब्ल्यू एस वाले के लिए 91.72 रहा था, वहीं ओ बी सी वाले के लिए seventy sorry ninety seven point seven रहा था, एस टी के लिए 73.59 रहा था, वहीं एस सी के लिए 75.45 गया था, ठीक है। चलिए ये तो हो गया पेपर वन की बात हो गई, फीमेल की बात हो गई। अब आते हैं यहाँ पे मेल की बात करते हैं। अगर मेल की बात करते हैं तो मेल में देख सकते हैं कि यहाँ पे जो टोटल यहाँ पे जो कट ऑफ था फाइनल, यहाँ जो पेपर वन का कट ऑफ था उसके बारे में बात करते हैं। जैसे जनरल का 101.19 था, ई डब्ल्यू एस वाले के लिए 86.95 था, ओ बी सी का 91.28 था, ई एस एम की बात करते हैं 40 था, एस टी वाले के लिए 74.54 था और एस सी वाले के लिए 70.67 था। आप बहुत ही यहाँ पे आश्चर्य करेंगे कि अरे ये फीमेल का अगर बात करें, मेल की बात करें तो कट ऑफ मेल का कम है और फीमेल का ज़्यादा है, ठीक है। तो ऐसा क्यों? तो ऐसा देखिए यहाँ पे अगर मैं यहाँ रीज़न जो समझता हूँ वो आपका जो है आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस की बात यहाँ पे की गई है, ठीक है। तो बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं मेल कैंडिडेट जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस है ही नहीं, या फिर उनको मोटर व्हीकल आता ही नहीं चलाने, तो उनके पास लाइसेंस हो, होगा ही नहीं होगा, नहीं होगा तो फॉर्म अप्लाई कर ही नहीं पाएंगे, ठीक है।
तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट जो कि चाह कर भी फॉर्म नहीं भर पाए, जिनके वजह से यहाँ पे कह सकते हैं लोग जो स्टूडेंट हैं इसमें कम इंटरेस्ट लेने लगे, जिसकी वजह से लोग स्टूडेंट कम फॉर्म भरते हैं और कट ऑफ के फ्लक्चुएशन देखने को बना है, ठीक है। तो खैर इस बार भी लगभग आपको इसी तरह का कुछ फ्लक्चुएशन देखने को बनेगा, लेकिन कट ऑफ की बात करें तो 120 के अराउंड ही रहने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और नज़र डालते फटाफट की पेपर वन और पेपर टू का जब फाइनल कट ऑफ आया था 2018 का, उसका देखते हैं कि कैसा सिनेरियो रहा था, ठीक है। S S C P O cut off 2018 paper one और पेपर टू का जो देख सकते हैं कि जो फीमेल कैटेगरी की हम बात करते हैं तो फाइनल कट ऑफ आया था, ठीक है। जो फाइनल कट ऑफ बन गया था पेपर टू पेपर वन का मिला जो फाइनल कट ऑफ आया था, उसके बाद आपका यहाँ पे क्या होता है, मेडिकल जो एग्जामिनेशन होता है उसके लिए कॉल होता है, है ना। मीन्स कि पेपर टू के बाद आपका मेडिकल होता है। तो ये था फाइनल आपका रिजल्ट था, कह सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे जनरल कैटेगरी का twenty two eighty six point eight eight one रहा था कट ऑफ। वहीं ओबीसी की बात करें तो twenty sorry two five eight point three eight रहा था, मीन्स two fifty eight point three eight रहा था। एस टी वाले के लिए बात करें two hundred seven point four six रहा था। एस सी वाले के two hundred twenty three point two six रहा था, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, आपको चीज़ें क्या करेगा समझने में मदद कर पाएगा कि भाई पिछले बार का अगर कट ऑफ क्या था तो इस बार का क्या रह सकता है, हमें कितने तरह के, हमें किस प्रकार की तैयारी करनी चाहिए, कितने और मार्क्स चाहिए जिससे कि मैं क्लियर कर पाऊँ रिजल्ट को, ठीक है। चलिए अब यहाँ मेल की बात करते हैं। तो मेल में देख सकते हैं कि three hundred one point three hundred point fifteen था। वहीं ओबीसी की बात करते हैं one ninety six point five zero था। एसटी की बात करें तो one sixty nine point zero three था। वहीं एससी की बात करें तो one ninety point zero two रहा था, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया दो हज़ार अठारह का जो था आपका फाइनल जो था cut off one paper one and paper two का जो आया था उसका यहाँ पे मैंने दिखा दिया। साथ ही साथ आपको लास्ट ईयर का मैंने पेपर वन के बारे में दिखा दिया कि भाई कट ऑफ क्या थे। अब ये कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करते हैं। एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात हो गया। सिलेक्शन प्रोसीजर आप सभी जानना चाहेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर में होता क्या है। सबसे पहले रिटन एग्जाम होता है, पेपर वन जिसको कहते हैं। उसके बाद आपका पीईटी और पीएसटी होता है, मीन्स कि फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट होता है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है। अब बात करते हैं पीटी में क्या होता है भाई, तो पीटी में आपका जैसे कि दौड़ हो गया, ठीक है, लॉन्ग जंप हो गया, हाई जंप हो गया। वहीं अगर पीएसटी की बात करते हैं तो पीएसटी में हाइट एंड चेस्ट का मेजरमेंट होता है। उसके बाद आपका पेपर टू होगा, उसके बाद आपका फाइनल कट ऑफ रिजल्ट, इसके फाइनल रिजल्ट बन के आएगा। फाइनल रिजल्ट बन के आने के बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं पेपर टू वाले, जिनका पेपर वन हो चुका है। अब तो पेपर टू के बारे में ज़रूर सोचेंगे, तो पेपर टू में क्या होता है भाई, ज़रा ध्यान देंगे। तो देखिए पेपर टू में होता क्या है, पेपर टू में आपका 200 क्वेश्चन होंगे, है ना। यहाँ पे साफ लिखा गया paper two will be two hundred, two hundred जो क्वेश्चन होंगे और 200 मार्क्स के होंगे, मीन्स कि 200 क्वेश्चन और 200 मार्क्स का एग्जामिनेशन होगा। तो ठीक है भाई, अब क्या क्या इसमें पूछे जाएंगे तो देख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मीन्स बहुत ज़्यादा जो आपका जो पेपर वन में है तो उससे कोई खास डिफरेंस चीज़ें पूछा नहीं जाता, बस लेवल थोड़े बढ़ा दिए जाते हैं। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे एरर पूछा जाता है, फिल इन the blanks पूछा जाता है, vocabulary, spelling, grammar, sentence structure, syno, anto, sentence completion, phrasal, phrase, idiomatic use of words हो गया, कंप्रीहेंशन हो गया, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है। जो आपको पेपर वन में आता है पेपर टू में भी सेम आएंगे, बस लेवल थोड़े बढ़ जाएंगे, ठीक है। चलिए अब इसके बाद और क्या क्या आएगा तो देखिए, तो चलिए यहाँ पे हम सारी चीज़ें बात कर ली, लेकिन एक बार नज़र डाल लेते हैं कि फिर से कि जो पेपर एग्जामिनेशन का जो प्रोसेस होता है, जो देख सकते हैं कैसा होता है भाई। यहाँ पे देख सकते हैं कि टायर वन होता है, मीन्स कि पेपर वन होता है, सीबीटी ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है, फिर फिजिकल एग्जाम होता है जिसमें running, long jump, high jump, shot put जैसे चीज़ें होती है। उसके बाद आपका पेपर टू होता है जिसमें फिर से सीबीटी ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। तो पेपर वन में तो आप सभी ने पेपर दिया होगा, जो नहीं दिए उन वो जान ले कि दो घंटे का पेपर होता है और दो सौ क्वेश्चन होते हैं और दो सौ मार्क्स के लिए होते हैं, ठीक है। सभी पचास पचास मार्क्स के होते हैं, जिसमें कि आपका रीजनिंग पचास मार्क्स का, जीके पचास मार्क्स का, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पचास मार्क्स का, इंग्लिश कंप्रहेंशन पचास मार्क्स का, पचास क्वेश्चन के लिए, ठीक है। अब आते हैं सीपीओ पीएसटी टेस्ट में क्या क्या होता है, ठीक है। पीएसटी टेस्ट में क्या क्या होता है तो देख सकते हैं यहाँ पे, इसमें तो क्या होता है भाई, हाइट और चेस्ट होता है। तो फीमेल के लिए तो चेस्ट का यहाँ पे मेजरमेंट का कोई यहाँ पे है नहीं, ठीक है, प्रोसेस है नहीं, बल्कि सिर्फ मेल के लिए यहाँ पे बात होता है। लेकिन हाँ, फीमेल का हाइट मेजरमेंट होता है, जैसे कि अगर मेल का अगर जनरल कैटेगरी की बात करते हैं तो वन सेवेंटी का हाइट होता होना चाहिए इनका। एक्सपेंडेड जो होता है चेस्ट, अन अनएक्सपेंडेड में बिना फुलाए फुलाकर चेस्ट अस्सी मेजरमेंट होना चाहिए और पचासी फुलाकर, ठीक है। वही का बात करते हैं तो एसटी के लिए तो one sixty two point five height होना चाहिए। मेल कैटेगरी की बात कर रहे हैं अनएक्सपेंडेड का सेवेंटी सेवन और एक्सपेंडेड करके एटी टू, ठीक है। फिर आते हैं फीमेल जनरल कैटेगरी की बात करते हैं तो वन फिफ्टी सेवन सिर्फ हाइट खोजा गया है, ठीक है। चेस्ट नो मेजरमेंट की बात यहाँ पे की गई है। वहीं एसटी की बात करते हैं तो एसटी में वन फिफ्टी फोर मांगा गया इन लोगों का हाइट, ठीक है। अब आते हैं पीटी टेस्ट में क्या क्या होता है, देख लीजिए, मेल और फीमेल कैटेगरी वाले दोनों देख सकते हैं अपना अपना, ठीक है। जिसमें सौ मीटर का रेस होता है सोलह सेकंड में, साढ़े छः मिनट में वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का रेस होता है। फिर लॉन्ग जंप होता है जिसमें कि आपको यहाँ पे three point six five metre होते हैं, जिसमें कि आपको हालांकि यहाँ पे फाइव चांसेस मिलते हैं। हाई जंप में आपको one point two metre in three chances मिलते हैं। शॉर्ट पुट में आपका सोलह एल बी एस का वो साढ़े चार मीटर का थ्री चांस मिलता है, ठीक है।
चलिए, हालांकि यहाँ पे इसको थ्री चांस ही कर लीजिए, ठीक है, फाइव चांस लिखा गया, थ्री चांस ही कर लीजिए, थ्री थ्री चांसेस सभी में मिलते हैं, long jump, high jump, shot put में, ठीक है। वही बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट में सौ मीटर अट्ठारह सेकंड के लिए, चार मिनट में आठ सौ metre long jump, high jump होता है। इनका शॉर्ट पुट नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, इनमें शॉर्ट पुट नहीं मांगा गया है, जिसमें कि टू पॉइंट सेवन मीटर या फिर नौ फीट इन, जिसको कहते हैं नौ फीट का जो होगा लॉन्ग जंप होगा, तीन चांस मिलेंगे, थ्री फीट का हाई जंप होगा जिसमें कि तीन चांस मिलेंगे, ठीक है। अब मेडिकल टेस्ट में क्या क्या होता है जरा देख लीजिए। मेडिकल टेस्ट में यहाँ पे साफ लिखा है कि मिनिमम जो होते हैं नियर विजन होता है एन सिक्स हो जा होगा जो कि बेटर आई होगा, एन नाइन वर्स आई होगा, तो इसको तो एक्सेप्ट वहाँ किया नहीं जाएगा, ठीक है। आते हैं कि मिनिमम डिस्टेंट विजन कितना होगा, सिक्स बाई सिक्स का जो बेटर आई होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Must not have knock knee, flat foot, varicose vein या स्क्विंट इन आइज, इन सब बातों पे ध्यान रखिएगा, ठीक है। Eye stand should be without visual correction of any kind even by glasses, ठीक है। चलिए, तो बातें यहाँ पे हो गई, टोटल चीज़ें मैंने मेंशन करा दिया कि भाई पेपर तो पेपर वन हो गया, पेपर टू में क्या क्या पूछे जाएंगे, सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस हो गया। पेपर टू का जो था उसमें अगर पेपर वन की बात करें तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात हो गई। पेपर वन का जो लास्ट ईयर का कट ऑफ मैंने डिस्कस कर लिया, उसके पहले paper one and paper two का जो फाइनल कट ऑफ था उसके बारे में डिस्कस कर लिया, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने डिस्कस कर लिया। आई होप गाइस कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा कि पेपर टू में कैसे हम अच्छे मार्क्स लाएंगे। तो अच्छे मार्क्स लाने के लिए मैं फिर कह रहा हूँ, नॉर्मल जैसे पढ़ रहे थे पेपर वन में इंग्लिश के लिए जिस तरह से तैयारी करते बस उसी तरह से तैयारी करेंगे, मैक्सिमम मॉक टेस्ट देंगे, ठीक है, बेहतर प्रदर्शन हो जाएगा, ठीक है। कुछ करना नहीं, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना नहीं, बस जैसे पेपर वन के लिए अच्छे से तैयारी करा था इंग्लिश के लिए, बस उसी का और थोड़ा सा इम्प्रूव करना है, plus maximum mock test, mock test मारेंगे जो हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स वाले या टू हंड्रेड मार्क्स वाले अगर आपको कहीं सेट मिल जाते हैं उसको रेगुलर बेसिस पे दो से तीन मॉक डेली करें, हंड्रेड परसेंट मार्क्स अच्छे आएंगे, ठीक है। तो गाइस बस इसके बाद आप पेपर वन के बाद आप पेपर टू के लिए फिजिकल के लिए पहले प्रिपेयर हो जाए। जब तक फिजिकल नहीं होगा आप पेपर टू में तो जाएंगे नहीं जाएंगे, तो इसलिए बेस्ट होगा कि आप फिजिकल पे काफ़ी से काफ़ी ध्यान दें, क्योंकि उसमें बहुत सारे जो होते हैं छोटे छोटे से चीज़ होते हैं, माइनर मिस्टेक से आपका सिलेक्शन रुक सकता है। तो आप जैसे कि दौड़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हाई जंप लॉन्ग जंप जैसी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इनको बेहतर करेंगे ना पेपर टू अपने आप आराम से निकल जाएगा, ठीक है। तो गाइज ऑल द बेस्ट आप सभी को, अच्छे से फिजिकल का तैयारी करेंगे और पेपर टू के लिए अच्छे से तैयार रहेंगे, पेपर देंगे, ठीक है। फिर इसके अकॉर्डिंग जितने भी आपके मन में जो भी क्वेरी होगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूंगा, जिससे कि आप उससे सेटिस्फाइड हो जाए। गाइस इस वीडियो में इतना ही था, थैंक यू वेरी मच।